देश और प्रदेश पर फिर से कोरोना का खत्रा मड़रा रहा है लेकिन प्रशाशन इसको लेकर अभी भी लापड़वा है मदेपुरा में भी इसका नजारा देखने को मिल रहा है जहां प्रशाशन कोरोना के खत्रे से बेपड़वा है दरसल मदेपुरा स्टेशन पर कोडोना जाँच के नाम पर खाना पूर्ती की जा रही है स्टेशन पर उतरने वाले कुछ ही यात्रियों की कोडोना जाँच की जा रही है बागियों को ऐसे ही उनके घर भेज दिया जा रहा है इस बात को लेकर पटना आई जी आई एमस के सुप्रिडेंटेंट डॉक्टर मनीस मंडल ने भी बयान जाड़ी कर लोगों को चिताया है हलांकि स्वास्त विवा के कर्मी रेलवे स्टेशन पर कोडोना जाँच के लिए जरूर तैनात किये गए हैं लेकिन कुछ ही यात्री ही जाँच कराते हैं जादतर यात्री वगेर जाँच का ही आ जा रहे हैं बिजेपी प्रदेश कमीटी के सदस्यर राहुल यादब ने भी प्रशाशन पर लापड़वाही का आरोप लगाया है कोरोना पर ऐसी लापडवाही भारी पर सकती है क्योंकि दूसरे राजियों में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं और होली के चलते दूसरे राजियों के आने वाले लोगों की संक्यां का भी बढ़ गई है अगर स्वास्त विभाग ने गंभीरता नहीं दिखाई तो प्रदेस में एक बार फिर से कोरोना विस्पोर्ट का ख़तरा बढ़ सकता है निए दाना हाँ इसमें पुना करोना का प्रकोप तीगुणा चरबूना रूक ले रहा है हम आम लोगों से अपील करते हैं कि आप अपने अपने करोना का भी चेश्ट कड़ाए ताकि संक्रमन बटने से रोका जा सके अगर आप देखें तो मैक्सिम जो हमारे किसान बंदू है या लेवर बंदू है यह पंजाब महराष्ट में जाते हैं और कुछ अनग जग भी जाते हैं तो चिंता के विश्य है कि यह जो किसान मजदूर जा रहा हैं पंजाब और यह महराष्ट में यह होली और छट पे में रेलवे स्टेशन पे ही हो जाए inappropri के यह जाए हृट के बाद ही इनको घंड जाने का मौचा मिलेु तुरूप से होली का समय है और बेशविक महामारी कोरोना का सटेश्टrust चल रहा है और ऐसे में रेलवे स्टेशन पर जिला प्रसासन और वीहार सरकार के नेतरित में हम जाने वाले यात्री और जाने वाले यात्री कोई भी कोरोना का जांच नहीं करा रहे हैं उनको बार बार बुलाने के बाद भी वह जांच नहीं करा रहा है रेलवे प्रसासन वहां जो लगी ध्वनी विश्तारक यंत्र है उसके बाब जुद उससे प्रचार भी नहीं कर रहा है कि जो लोग बाहर चाह रहें किर्प्या करके एक बार कोरोना जांच करा लें ऐसे में कैसे होगा